बिहार के अरेरिया में पुलिस और SSB ने संयुक छापे मारी कर नसे के कारोबार करने वाले एक भारतिये नागरिक और पाच निपाली नागरिक को गिरफतार किया है उनकी गिरफतारी भारत नेपाल सीमा के समीप बसे बौका मजरक गाउं के बार्ड नमबर एक से हुई है SPSO कुमार सींग ने मामले की जानकारी देते हुए पताये कि गिरफतारी एक भारतिये नागरिक नशा कारोबारी है जबकि अन्य पाच नेपाली नशा का सेवन करने के लिए नशा कारोबारी के पास आये थे उन्होंने बताया कि गुप्त सोचना के अधार पर सिक्टी पुलिस और SSB जवानों के सहयोग से सुक्रवार की देर रात बौका मजरक गाउं के बार्ड नंबर एक में छापेमारी की गई थी इस दोरान नसा के कारोबार में सनलिप सरीफ पिता नासिर के घर से 84.6 ग्राम स्मैक 750 ग्राम गांजा और 47,110 रूपे नेपाली केरेंसी बजन करने वाला माइक्रो मसीन, 189 पीस ब्लेड, 21 पीस स्मार्टफोन, एक टैबलेट, एक कैमरा और नसे की गोली को जब्त किया गया है छापेमारी के दोरान एक भारतिये नागरी को ग्रफतार किया गया है जो नसा का कारोबार करता था वही नसा का सेवन करने आये पाच भारतिये नागरी को भी पुलिस ने दबूचा है गिरफतार सरीफ अपने घर से गांजो और स्मैक की आपूर्टी नसा खोरी को करता था इसके बदले उनसे मोटी रकम वसूली जाती थी S.P. ने बताया कि इसको लेकर सिक्टी थाना में N.D.P.S. Act के तहट मामला दर्ज किया गया है मामले में आगे की कारवाई की जा रही है और नसीरी पदार्थों का सेवन भी करते हैं जिसके बाद वर्यपदादिकारी के निर्देशा नुसार S.P. 52 बटैलियन तथा जीला पुलिस की टीम के द्वारा मोहमद सरीफ के घर बिद्वित चापमारी किया गया चापमारी के करव में मोहमद सरीफ के घर में बैठे छे लोग भागने का प्रियास किया जिससे टीम के सदस्यों के द्वारा ससस्त्रबलों के द्वारा उसे पकड़ दिया गया तलासी लेने पे मोहमद सरीफ के पास 84.6 ग्राम ब्राउन सुगर इसमाइक 4200 नेपाली रुपे बरामद हुगे अन्य पाँच अभित्व के पास 21 मोबाइल फोन एक टैबलेट 47,110 नेपाली करेंसी इस में वजन करने वाला एक मसीम कुछ ब्लेट के पीसेस गांजा 7.50 ग्राम यह अन्य समान बरामत किया गया जिसे विद्वत चप्त किया गया जिसके समन्द में सिट्टी ठानाकांट संख्या 329 बाइस दर्ज किया गया है गिरफतार अभ्युक्त मोहमद सरीफ हैं दूसरे सेस नरायन राजवनसी हैं तीसरे रौसन राजवनसी हैं चौथे संतूस परिहार हैं पांच में आशीम उर्फ अनीश हैं छटे अक्षे डोम हैं एक इंडिया के रहने वाले हैं मोहमद सरीफ बाकी पांच अन्य जो पकड़े गये हैं वह नेपाली नागरिक हैं बरामदगी ब्राउन सुगर या स्मैक 84.6 ग्राम है 47,110 रुपए नेपाली करेंसी है मोबाइल फोन एकीस है टेबलेट एक है गांजा 7.5 फिरो क्रैम है इसमैक बजन करने का मश्रीन एक है कैमरा कैमरा दो कैमरे भी बरामद किये गये हैं इस टीम में जो ही हमारे टीम के सामिल थे बरामदगी में SSB के जो ही जबान हमारे सामिल थे सपी को पुरुस्कत किया जाएगा और वरी पदादीकारी उसमें सामिल थे उनके पुरुस्कार के लिए वरी अस्तर पे अनुसंसर की जाएगी सिर्फ खबर दिखाना देश्वा न्यूज का मकसद नहीं देश्वा न्यूज की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए देश्वा न्यूज पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दबाना न भूले